तो Lok Sabha में पीएम मोदी ने बहुत सारी बड़ी बातें कही हैं, उनमें से 20 बड़ी बातों को हम आपको सुनाते हैं, जिसमें सबसे पहले पीएम मोदी ने कहा कि विपक्षी गठबंधन आईएनडीआईए नहीं बल्कि ये घमंडिया है। इसके साथ ही दूसरी बड़ी बात उन्होंने कही कि 26 दलों का घमंड दूसरा एक परिवार का घमंड है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि नाम रखने में भी विपक्ष ने एनडीए का ही सहारा लिया है। खुद बचने के लिए विपक्ष ने इंडिया के भी टुकड़े कर दिए हैं। इसके साथ ही पीएम मोदी ने Lok Sabha में कहा कि Rahul Gandhi फेल प्रोजेक्ट हैं, उनके दिल दिमाग के हाल को देश ने देखा है। नॉर्थ ईस्ट के प्रति मेरा समर्पण रहा है, ये बयान उनकी तरफ से Lok Sabha में दिया गया। इसके साथ उन्होंने ये भी कहा सौतेला व्यवहार कांग्रेस के डीएनए में है। साथ ही साथ कांग्रेस सरकार में मणिपुर त्रस्त हुआ था, इस बात को लेकर भी उन्होंने जिक्र किया है। मणिपुर की समस्याओं पर ध्यान नहीं दिया गया, यानी कि मणिपुर को लेकर के पीएम मोदी ने एक बार फिर से कांग्रेस पर निशाना साधा और साथ ही उन्होंने परिवारवाद को लेकर निशाना साधते हुए कहा कि परिवारवाद और दरबारवाद कांग्रेस की संस्कृति रही है। 2024 में बीजेपी सभी रिकॉर्ड तोड़ेगी, ये बड़ा दावा पीएम मोदी की तरफ से किया गया। इसके साथ उन्होंने कहा अविश्वास प्रस्ताव जो है वो सरकार का टेस्ट नहीं बल्कि विपक्ष का टेस्ट है। साथ ही विपक्ष को देश से ज्यादा दल की चिंता है, ये बड़ा प्रहार उनकी तरफ से आईएनडीआईए गठबंधन पर किया गया। No confidence motion के दौरान विपक्ष बोल्ड हो गया है। इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि आईएमएफ कहता है कि भारत ने अति गरीबी को खत्म कर दिया है। सोलहवीं बड़ी बात, जल जीवन मिशन से 4 लाख लोगों की जान बच रही है, WHO का हवाला देते हुए उन्होंने कहा। इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि यूनिसेफ ने कहा है कि स्वच्छ भारत अभियान से गरीबों के पचास हजार रुपए बच रहे हैं। भारत की उपलब्धियों से कांग्रेस समेत विपक्ष को अविश्वास है। विश्वास और घमंड इनकी रगों में बस गया है। अर्थव्यवस्था पर सवाल विपक्ष ने उठाया, आज इकोनॉमी की रफ्तार तेज हो गई है। तो ये जवाब पीएम मोदी की तरफ से दिए गए। अविश्वास प्रस्ताव गिरने पर विपक्ष का कहना है कि उन्होंने जीतने के लिए नहीं बल्कि सरकार को जगाने के लिए ये अविश्वास प्रस्ताव लाया था। वे सरकार को जगाने में सफल हो गए हैं।
ये बात भूल जाते हैं, इस अविश्वास प्रस्ताव में गिनती महत्वपूर्ण ही नहीं है। अविश्वास प्रस्ताव ये सरकार गिराने के लिए नहीं था, सोई हुई सरकार को जगाने के लिए था, और उसमें सफल हुए कि वो आए कम से कम सदन में।
अब ये कह रहे हैं विपक्ष को घमंडी, आपसे इतना ज्यादा घमंडी कौन होगा? आपसे ज्यादा भी कोई घमंडी होगा क्या? आपका एक राज्य जल रहा है, जो पूर्वोत्तर का राज्य है, सीमावर्ती राज्य है, वो जल रहा है, आप उसके बारे में एक शब्द नहीं बोल रहे हैं।
तो इनका भाषण सुन के, इनका प्रवचन सुनने का क्या मतलब था?
पीएम मोदी के संसद में बयान के बाद बिहार में सियासत गर्मा गई है। बीजेपी विरोधी पार्टियों ने पीएम के बयान पर पलटवार किया है तो बीजेपी ने विरोधियों पर हमला बोला है।
से इंडिया शब्द का दुरुपयोग करके इंडिया बोलते हैं और स्वाभाविक है कि वो कोई भारत के प्रति उनकी चिंता नहीं है, देश के प्रति चिंता रहती तो इतने सारे घोटाले जो यूपीए सरकार के कार्यकाल में हुए तो उस प्रकार के घोटाले नहीं होते।
बहुत ही तरीके से ऊंची ऊंची आवाज में बार बार झूठ बोल करके उसको सच साबित करने में वो माहिर हैं। और ये ऐसा वो इसलिए कर रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी जिस आइडियोलॉजिकल पटल पे है वो इसी तरह का काम करती है, तो उनके हर बात को मैं खारिज करता हूं।
पीएम मोदी के भाषण से सत्ताधारी दल के सांसद काफी उत्साहित दिखे। एनडीए सांसदों ने सदन से वॉकआउट करने पर सवाल खड़े किए।
प्रस्ताव ऐसी सरकार के बारे में आता है जिस पर देश को विश्वास है, दुनिया को विश्वास है, तो वो तो गिरना ही था। लेकिन सच्चाई सुनने को भी नहीं बैठे। हमारे प्रधानमंत्री का भाषण दिव्य था, ऐतिहासिक था, अलौकिक था।
कि एक ही सोच विचारधारा है। विपक्ष के लिए देश महत्वपूर्ण नहीं है, विपक्ष के लिए अपना दल और स्वतः ही महत्वपूर्ण है और आज ये सिद्ध हो चुका है।
से देश के प्रधानमंत्री ने देश को संबोधित किया, विपक्ष चला गया। विपक्ष भारत का हिस्सा नहीं है ऐसा लगता है। और विपक्ष ने जो वॉकआउट किया, किया मुझे लगता है कि वो वो चाहते ही नहीं थे प्रधानमंत्री को सुनना। जिस संवेदना के साथ देश के प्रधानमंत्री ने आ, मणिपुर का सवाल रखा, मैं समझता हूं कि इससे बेहतर मौका, और उन्होंने अपील की, बड़ी अपील, दुर्भाग्यपूर्ण है आज भी विपक्ष का ये व्यवहार।
विश्वास प्रस्ताव लगाया था, उनका सदन से भाग जाना बताता है कि यह पूरा अविश्वास प्रस्ताव कितना खोखला था। प्रधानमंत्री के माननीय सभी मंत्रियों पर अविश्वास प्रस्ताव लगा था। अविश्वास प्रस्ताव का अर्थ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स पर अविश्वास होता है। प्रधान।